लेक्चर स्रीज में आज हम लोग मुद्रा के दोस्त के बारे में देखेंगे समानित परिछाओं में एक प्रस्ण पूछा जाता है मुद्रा एक अच्छा सेवक है किन्तु बुरा स्वामी है अर्थात मनी जे गूट सर्बेंट बटे बैड मास्टर पिछले लेक्चर में हमने देखा था कि अर्थविष्टा में मुद्रा का महत्वपून स्थान है और मुद्रा वह धूरी है जिसके चारो और अर्थविष्टा चक्कर लगाती है इसके लिए हमने आधुनिक अर्थविस्ता में मुद्रा के महत्व या लाब को देखा था मुद्रा का आर्थिक छेत्र में, उभोग के छेत्र में, उत्पाधन के छेत्र में, बिनिमय के छेत्र में, बितरन के छेत्र में, राज्यसों के छेत्र में महत्वपून स्थान होता है परन्तु आधुनिक समाज में मुद्रा का इतना महत्पुनिस्तान होने पर भी कुछ वैक्ति मुद्रा में बुराई के रूप में देखते हैं मुद्रा के संबंध में समय समय पर अलग-अलग विचार वैक्त किये गए हैं उनमें से एक ये भी है कि मुद्रा एक अच्छा सेवत किन्तु बुरा स्वामी है। मुद्रा के प्रति विरोधी धारना रखने का कारण यह कि मुद्रा का कारण अनेक बुराईयां तथ दुस प्रवरितियां उत्पन हो गई हैं। इन दोनों को तीन वर्गों में बाटा जा सकता है। आर्थिक बुराई, सामाजिक बुराई या नैतिक दोस। Economic, Demerits, Social, and Moral Demerits। मुद्रा के आर्थिक दोस। मुद्रा के कारण समाज में निमलिखित आर्थिक बुराईयों को बल मिला है। पहला, साधनों का संकेंद्रन। मुद्रा उद्रगिक ब्योस्था का आधार है। अतर समाज के कुछ व्यक्तियों ने चतुराई से अत्यधिक मुद्रा संग्रह कर ली है। और उत्पादन साधनों को अपने हाथों में संकेंद्रित कर लिया है। अविक्सीत देशों में आर्थिक सक्ता के संकेंद्रिन का प्रभाव राजनितिक सक्ता पर भी पड़ा है। जिसके परिणाम सोरुप इन देशों की संपूर्न राजनिती एवं आर्थिक निती कुछ व्यक्तियों के हाथ की कटपुतली मात्र बनकर रह गई है। दुसरा, वर्ग संगर्ष का उदय, मुद्रा की सक्ति के बल पर समाज के कुछ व्यक्ति अधिकाधिक धनी होते चले जा रहे हैं और अधिक व्यक्तियों को अत्यधिक गरीबी का सामना करना पड़ रहा है, इसका परिणाम यह होता है कि प्राय सभी पुझिवाती देशों मे अमीर और गरीब दो वर्ग बन जाते हैं, जिन में नियमित संगर्ष होता रहता है मुद्रा रीन व्योस्था को सुविधाजनक बना दिया है, जिसके फलसरुप गरीब देशों में भी रीन लेका संपन होने के प्रविर्थी को बल मिला है, इसके फलसरुप विकासिल देशों को भारी मात्रा में ब्याज देना पड़ता है मुद्रा इस्पिती, मुद्रा के कारण सरकार को घाटे के बीत व्योस्था अपनाने का बड़ा अस्त्र मिल गया है, जिससे मुद्रा के निकासि आवैसकता से अधिक हो जाती है, और मुद्रा परसार की स्थिती विद्यमान हो जाती है, इसके फलसरुप वस्तुप के मुल बढ़ने लगते हैं, इसे सामायन जनता विसेस कर निश्चीत आयवाले वेक्तियों को बहुत कस्ट होता है अधी पुझी करन, मुद्रा बेवस्था का एक परिनाम पुझी का संकेंद्रन है अर्थात कुछ इने गिने उद्द्यगों में अतिरिक्ट पुझी का बिन्योग हो जाता है और जिसके फलसरोप उत्पादन की अनावसक वर्धि से वस्तों के मुल में गिरावट की प्रवर्टी उत्पन होने लगती है किसी भी अर्थव्योस्था में इस प्रकार की अर्ष्थिर्ता उत्पादकों तथा उपभोक्ताओं में अविश्वास उत्पन कर देता है चठा बैपार चक्र कुछ अर्षास्त्रियों का मानना है कि मुद्रा की मांग और पूर्टी में असंतुलन होने के कारण तेजी और मंदी की दोर आते हैं जिन से रोजगार, आए, विनियों, आदी पर गहरा प्रभाव परता है अब हम लोग मुद्रा के समाजिक दोस्थ के बारे में जानने का प्रयास करेंगे मुद्रा ने मनुष के समाजिक जीवन को बुरी तरह जगजोर दिया है जिसका अनुमान निमलिखी तथ्यों से लग सकता है पहला प्रतिष्ठा मुलक अधिक मुद्रा का स्वामित तो समाज के प्रतिष्ठा तथा सम्मान का द्योतक बन गया है इस धारना के कारण समाज में मुल्यों का असंतुलन अस्थापित हो गया है क्योंकि धनी व्यक्ति को बुद्धी, कौसल, इमानदारी, त्याग, स्रम, आदि सबसे बड़ा समझा जाने लगा है इस मानिता से समाज के स्रिष्टम बेवस्थाओं को धक्का पहुचा है दूसरा, अधिकाधिक सोसन मुद्रा के लोब ने समाज में सोसन का एक विसम चक्र चालू कर दिया है किसी परकार, किसी भी रीति से, अथ्वा किसी भी छेतर से अधिकादिक मुद्रा परात की जाए इस मानिता के कारण कार्छानों में मसदूरों तथा व्यवसाइक कारयालों में करमचारियों का सोसन होने लगा है तिसरा सत्रुता, मुदरा भाई भाई में विरोद, मित्रों में सत्रुता और साथी सहयोगियों में मनमुटाओ का कारण बनती है अनेक बार मुदरा के लेन देन को लेकर सुखी परिबार नश्ट हो जाते हैं और समाजिक जीवन की सांति भंग हो जाती है अब हम लोग देखेंगे मुदरा के नैतिक दोस्त के बारे में आर्थी के उस समाजिक दोसों के अत्रिक, मुदरा ने समाज में अनेक नैतिक दोस्त उत्पन कर दिये हैं इसलिए कहा जाता है, मुदरा एक अच्छा सेवक, परन्तु बुरा स्वामी है और आज कल की मुदरा ने मनुष पर स्वामित्व पराप्त कर लिया है मुदरा पराप्त करने के लिए मनुष ने नैतिक्ता के उच्चतम सी धानतों का परित्याग कर दिया है जब नियाधिस धन के लोब में रिस्वत लेकर वास्तुई कपराधी को छोड़ देता है पुझी पती धन के मोह में समाज का सोसन करता है एक अभागी नारी पेट भरने के लिए अपना सरीज बेचती है अथ्वा एक लालची पिता धन के लोब में अपने योगे पुत्र का विभा एक आसिछीत तथा असुंदर लड़की से कर देता है तो मुद्रा की काली करतुते दिश्टी गोचर होती है समाज में ब्यापक, भ्राष्टचा, चोरी, हिंसा और अनेक जगन अपराधों के पीछे प्राय अधिक से अधिक मुद्रा प्राप्त करने की लोलुकता छीपी रहती है दुर्भाईक से मनुद्रा को साधन के स्थान पर साध्य समझ बैठते हैं और उससे प्राप्त होने वाले भोतिक आनंद को ही वास्त्रिक सुक समझने लगते हैं यह दुखत इस्थिती है अधिक पाने की लालसा में कई दोसों का कारण बन जाता है एक स्वस्थ वेक्ती अच्छे भोजन को पसंद करता है कि तुब भोजन उनका उनके जीवन में लेच्छ नहीं होता है इसी प्रकार स्वस्थ मस्तिक वाले वेक्ती मुद्रा को पसंद करते कि द्धन कमाना उनके जीवन का एक मात्र लेच्छ नहीं हो सकता है अतर बर्तवान समय में हम लोग देखते हैं कि कई तरह की समाजिक कुरितियां, बैभीचार, मुद्रा के, मुद्रा अधिक मुद्रा प्राप्त करने के कारण लोगों के इमान सिक्ता बन गई है इस तरह मुद्रा के कई दोस हैं जब हम मुद्रा के महत्व और मुद्रा के दोसों दोनों को हम लोग एक साथ देखेंगे तो इससे यह स्पस्ट होता है कि मुद्रा एक अच्छा सेवक है अर्थात इसके दुआरा हम समाज के विभीन आवसकताओं को पुरा कर सकते हैं परन्तु बुरा स्वामी है इसका तात्पर यह है कि जब हम मुद्रा को इसलिए प्राप्त करना चाहते हैं क्योंकि हम उससे समाज में स्रिष्टा प्राप्त करते हैं अमीरों गरीब की बीच की खाई बढ़ती जाती है नैतिक दोस उत्पन होते हैं लोगों का सोशन करने लगते हैं मुद्रा के कारण सत्रुता उत्पन हो जाती है तो हम कहा सकते हैं कि मुद्रा एक बुरा स्वामी है इस तरह यह कथन सही है कि मुद्रा एक अच्छा सेवक किन्तु बुरा स्वामी है